भारत के सुरम्य राज्य हिमाचल प्रदेश में बसा एक आकर्षक हिल स्टेशन Manali, प्राकृतिक सुंदरता और रोमांच की तलाश करने वाले यात्रियों के लिए एक ज़रूरी जगह है। राजसी हिमालय से घिरा Manali ढेर सारे आकर्षण प्रदान करता है जो विभिन्न रुचियों और प्राथमिकताओं को पूरा करते हैं। रोहतांग दर्रा Manali के सबसे लोकप्रिय आकर्षणों में से एक है। तीन हज़ार नौ सौ उन्यासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित ये पर्वत दर्रा आगंतुकों को बर्फ से ढकी चोटियों, ग्लेशियरों और शांत ब्यास नदी के मनमोहक दृश्यों का आनंद देता है। यह मनमोहक लाहौल स्पीति घाटी के प्रवेश द्वार के रूप में कार्य करता है और सर्दियों के महीनों के दौरान स्कीइंग और स्नोबोर्डिंग जैसी रोमांचक गतिविधियों का केंद्र है। Manali से थोड़ी दूरी पर स्थित सोलांग घाटी साहसिक प्रेमियों के लिए स्वर्ग है। अपनी बर्फ से ढकी चोटियों, गिरते झरनों और हरे भरे घास के मैदानों के साथ ये पैराग्लाइडिंग, जोरबिंग, स्कीइंग और ट्रैकिंग जैसी कई गतिविधियाँ प्रदान करता है। प्रकृति प्रेमी आसपास की सुंदरता में डूब सकते हैं और इससे मिलने वाली शांति का आनंद ले सकते हैं। आध्यात्मिक अनुभव चाहने वालों के लिए हडिम्बा देवी मंदिर अवश्य जाना चाहिए। देवी हडिम्बा को समर्पित ये प्राचीन मंदिर ऊंचे देवदार के पेड़ों से घिरा हुआ है और जटिल लकड़ी की नक्काशी का प्रदर्शन करता है। यह एक शांत वातावरण प्रदान करता है जहां आगंतुक अपने आध्यात्मिक पक्ष से जुड़ सकते हैं और मंदिर से जुड़ी स्थानीय पौराणिक कथाओं के बारे में जान सकते हैं। प्रकृति प्रेमी वशिष्ठ गर्म पानी के झरनों का भी पता लगा सकते हैं, जो अपने चिकित्सीय गुणों के लिए जाना जाता है। माना जाता है कि इन प्राकृतिक गर्म झरनों में उपचार करने की शक्ति होती है और ये विश्राम और कायाकल्प के लिए एक लोकप्रिय स्थान है। झरनों के निकट वशिष्ठ मंदिर है, जिसमें सुंदर पत्थर की नक्काशी है और ये देखने लायक है। पुरानी Manali अपनी संकरी गलियों और जीवंत बाजारों के साथ एक बोहेमियन आकर्षण का अनुभव कराती है। शहर का ये हिस्सा अपनी हिप्पी संस्कृति के लिए प्रसिद्ध है और विचित्र कैफे, अद्वितीय हस्तशिल्प की दुकानों और जीवंत सड़क बाजारों का घर है। ओल्ड Manali की खोज में साथी यात्रियों के साथ बातचीत करने और जीवंत वातावरण में डूबने का मौका मिलता है। पर्यटक तिब्बती मठों का दौरा करके Manali में समृद्ध बौद्ध संस्कृति की खोज भी कर सकते हैं। गधन थेकछोकली गोम्पा और हिमालयन निंगमापा गोम्पा प्रमुख मठों में से हैं जहां आगंतुक जटिल कलाकृति की प्रशंसा कर सकते हैं, शांत वातावरण का अनुभव कर सकते हैं और बौद्ध प्रार्थनाओं का जाप देख सकते हैं। Manali से होकर बहने वाली ब्यास नदी इसके आकर्षण को बढ़ा देती है। पर्यटक नदी के किनारे इत्मीनान से सैर कर सकते हैं, नदी के किनारे पिकनिक का आनंद ले सकते हैं या रिवर राफ्टिंग जैसी रोमांचक गतिविधियों में शामिल हो सकते हैं। ब्यास नदी एक शांत वातावरण प्रदान करती है जहां प्रकृति प्रेमी प्राकृतिक सुंदरता का आनंद ले सकते हैं और आराम पा सकते हैं। Manali प्राकृतिक सुंदरता, साहसिक गतिविधियों, आध्यात्मिकता और सांस्कृतिक अनुभवों के आकर्षक मिश्रण के साथ दुनिया के सभी कोनों से यात्रियों को आकर्षित करता है। तो अपने बैकपैक करें, ठंडी पहाड़ी हवा में सांस लें और Manali को अपने असंख्य आकर्षणों और आत्मा सरगर्मी वाले माहौल से आपको मोहित कर लें।
भारत के हिमाचल प्रदेश के लुभावने परिदृश्यों में बसा एक मनोरम हिल स्टेशन Manali में यात्रियों के लिए और भी अधिक आकर्षण है। ओल्ड Manali में स्थित मनु मंदिर का दौरा करके Manali की सांस्कृतिक टेपेस्ट्री में खुद को डुबो दें। ये प्राचीन मंदिर ऋषि मनु को समर्पित है, जो मानव जीवन के निर्माता के रूप में हिंदू पौराणिक कथाओं में महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। जटिल वास्तुकला से सुसज्जित और शांत वातावरण से घिरा यह मंदिर ध्यान और चिंतन के लिए एक शांतिपूर्ण अभ्यारण्य प्रदान करता है। Manali के आकर्षण का एक और पहलू इसकी प्रकृति से निकटता में निहित है। हरी भरी घाटियों से होकर गुजरने वाले टेढ़े मेढ़े रास्तों पर इत्मीनान से टहलें, जिससे आप पूरी तरह से शांत वातावरण का आनंद ले सकेंगे। जब आप बर्फ से ढकी चोटियों, हरे भरे जंगलों और खिले हुए घास के मैदानों के मनोरम दृश्यों का आनंद लेते हैं, तो महसूस करें कि ठंडी हवा आपके चेहरे को छू रही है। Manali प्रकृति प्रेमियों के लिए एक स्वर्ग है, जो लंबी पैदल यात्रा, प्रकृति की सैर और पक्षियों को देखने के अनंत अवसर प्रदान करता है। ब्यास नदी के बाएँ किनारे पर स्थित नग्गर के विचित्र गाँव का पता लगाने का अवसर न चूकें। ये प्राचीन बस्ती इतिहास में डूबी हुई है और नग्गर कैसल और निकोलस रोरिक आर्ट गैलरी जैसे वास्तुशिल्प रत्नों के लिए जानी जाती है। ये महल, जो कभी राजा सिद्ध सिंह का निवास स्थान था, कुल्लू घाटी के मनोरम दृश्य प्रस्तुत करता है और हिमालयी और यूरोपीय वास्तुकला का मिश्रण प्रदर्शित करता है। निकोलस रोएरिच आर्ट गैलरी प्रसिद्ध रूसी कलाकार के कार्यों को प्रदर्शित करती है, जिन्होंने क्षेत्र के मनोरम परिदृश्यों में प्रेरणा पाई। साहसिक गतिविधियों के शौकीनों को Manali में विभिन्न प्रकार की रोमांचक गतिविधियों के माध्यम से रोमांच का अनुभव मिलेगा। ब्यास नदी के झागदार पानी में एक रोमांचक रिवर राफ्टिंग अभियान शुरू करके अपनी क्षमता का परीक्षण करें या माउंटेन बाइकिंग, रॉक क्लाइंबिंग या पैराग्लाइडिंग का विकल्प चुनकर रोमांच के लिए अपनी भूख को संतुष्ट करें। उबड़ खाबड़ इलाका और सुंदर परिवेश इन दिल दहला देने वाले अनुभवों के लिए एकदम सही पृष्ठभूमि बनाते हैं। यदि आप स्थानीय व्यंजनों और संस्कृति का स्वाद चखने के इच्छुक हैं, तो Manali के बाजारों की हलचल भरी सड़कों पर जाएँ। स्वादिष्ट स्थानीय व्यंजनों का नमूना लें, जैसे कि गर्मागर्म मोमोज, स्थानीय स्तर पर बनी चाय के गर्म कप का आनंद लें और उत्कृष्ट हस्तनिर्मित ऊनी कपड़े, पारंपरिक हस्तशिल्प और स्मृति चिन्हों की खरीदारी करें जो Manali के सार को दर्शाते हैं। जैसे ही सूरज राजसी पहाड़ों पर डूबता है, Manali एक जीवंत रात्रि जीवन के साथ जीवंत हो उठता है। ये शहर आरामदायक कैफे, जीवंत बार और सांस्कृतिक प्रदर्शनों की एक श्रृंखला प्रदान करता है जो हर स्वाद को पूरा करता है। एक कैफे के गर्म माहौल में आराम करें, सुगंधित हिमाचली चाय की चुस्की लेते हुए लाइव संगीत का आनंद लें या पारंपरिक लोक नृत्य प्रदर्शन देखें जो क्षेत्र की समृद्ध विरासत को प्रदर्शित करता है। Manali साल भर चलने वाला गंतव्य है, जिसमें हर मौसम अपना अनोखा आकर्षण जोड़ता है। गर्मियों के महीनों में यह क्षेत्र रंग बिरंगे फूलों और सुहावने मौसम से जीवंत हो उठता है, जिससे यह बाहरी गतिविधियों और अन्वेषण के लिए आदर्श समय बन जाता है।
सर्दियों के दौरान शहर बर्फ से ढके परिदृश्यों और रोमांचकारी शीतकालीन खेलों में शामिल होने के अवसर के साथ एक शीतकालीन वंडरलैंड में बदल जाता है। Manali वास्तव में अपनी बेजोड़ सुंदरता, साहसिक भावना और सांस्कृतिक खजाने से यात्रियों के दिलों को लुभाती है। चाहे आप प्रकृति के बीच एकांत, रोमांचकारी पलायन, आध्यात्मिक सांत्वना या स्थानीय जीवन का स्वाद चाहते हो, Manali एक अविस्मरणीय अनुभव का वादा करता है जो आपको जीवन भर के लिए यादगार यादों के साथ छोड़ देगा। त्योहार। Manali कई जीवंत त्योहार मनाता है जो स्थानीय संस्कृति और परंपराओं को प्रदर्शित करते हैं। सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक दशहरा है, जिसे बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है और इसमें जुलूस, सांस्कृतिक प्रदर्शन और बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक पुतले जलाए जाते हैं। जनवरी में आयोजित विंटर कार्निवल एक और लोकप्रिय त्योहार है जिसमें स्कीइंग प्रतियोगिताएं, आइस स्केटिंग, संगीत समारोह और पारंपरिक लोक नृत्य शामिल हैं। ट्रैकिंग। Manali क्षेत्र में कई लुभावने ट्रैक के लिए प्रवेश द्वार के रूप में कार्य करता है। ट्रैकिंग के शौकीन लोग Beas Kund trek, Hampta pass trek, Chandratal lake trek और भरेगू लेक ट्रैक जैसे रोमांचों पर जा सकते हैं। ये ट्रैक बर्फ से ढके पहाड़ों, हरी भरी घाटियों और प्राचीन अल्पाइन झीलों के शानदार दृश्य पेश करते हैं, जो प्रकृति प्रेमियों और साहसिक चाहने वालों के लिए एक अविस्मरणीय अनुभव प्रदान करते हैं। फलों के बगीचे। Manali अपने फलों के बगीचों, विशेषकर सेब के बगीचों के लिए प्रसिद्ध है। पर्यटक इन बगीचों में टहल सकते हैं, खिले हुए सेब के फूलों की सुंदरता देख सकते हैं और पेड़ों से सीधे पके, रसीले सेब तोड़ने के अवसर का आनंद ले सकते हैं। यह अनुभव प्राकृतिक सुंदरता और लजीज आनंद का एक आनंदमय मिश्रण प्रदान करता है। पर्वतारोहण। हिमालय के निकट होने के कारण Manali पर्वतारोहण के शौकीनों के लिए एक पसंदीदा स्थान है। यह क्षेत्र इच्छुक पर्वतारोहियों को पर्वतारोहण पाठ्यक्रम करने, बुनियादी तकनीक सीखने और चुनौतीपूर्ण चोटियों पर विजय प्राप्त करने के लिए अभियान शुरू करने के पर्याप्त अवसर प्रदान करता है। Manali के आसपास ब्यासकुंड, देव टिब्बा और हनुमान टिब्बा पर्वतारोहण के लिए लोकप्रिय चोटियां हैं। नग्गर कैसल। नग्गर गांव में स्थित नग्गर कैसल एक ऐतिहासिक स्थल और वास्तुशिल्प रत्न है। पंद्रहवीं शताब्दी में निर्मित ये राजसी महल हिमालयी और यूरोपीय स्थापत्य शैली का मिश्रण समेटे हुए है। महल को एक हेरिटेज होटल में बदल दिया गया है, जो आगंतुकों को आसपास के पहाड़ों के लुभावने दृश्यों का आनंद लेते हुए शाही आकर्षण का अनुभव करने का मौका देता है। मणिकरण। Manali से लगभग 80 किलोमीटर दूर स्थित मणिकरण हिंदुओं और सिखों दोनों द्वारा पूजनीय एक तीर्थ स्थल है। ये शहर अपने गर्म झरनों के लिए जाना जाता है, जिनके बारे में माना जाता है कि इनमें उपचारात्मक गुण होते हैं। गुरुद्वारा मणिकरण साहिब और भगवान शिव मंदिर यहाँ के प्रमुख आकर्षण हैं, जो भक्तों और पर्यटकों को समान रूप से आकर्षित करते हैं।
साहसिक शिविर। Manali में साहसिक शिविरों की भरमार है जो हर उम्र के रोमांच चाहने वालों के लिए है। ये शिविर rock climbing, rappelling, river crossing, zip lining और तारों वाले आसमान के नीचे कैंपिंग जैसी गतिविधियों के अवसर प्रदान करते हैं। वे Manali के प्राकृतिक वैभव के बीच अपनी सीमाओं को आगे बढ़ाने, टीम वर्क बनाने और अविस्मरणीय यादें बनाने का मौका देते हैं। खरीदारी। Manali के जीवंत बाजार खरीदारी के शौकीन लोगों के लिए स्वर्ग हैं। मॉल रोड और तिब्बती बाजार हलचल भरे केंद्र हैं जहां आगंतुक स्थानीय हस्तशिल्प, ऊनी कपड़े, पश्मीना शॉल, पारंपरिक गहने और स्मृति चिन्ह की खरीदारी कर सकते हैं। मोल भाव करना और उन संकरी गलियों का पता लगाना न भूलें जिनमें छिपे हुए खजाने हैं। Manali का आकर्षण इसके आकर्षणों से कहीं आगे तक फैला हुआ है। यह एक ऐसी जगह है जहां कोई भी शहर के जीवन की अराजकता से अलग हो सकता है, प्रकृति की गोद में फिर से तरोताजा हो सकता है और खुद को रोमांच, आध्यात्मिकता और सांस्कृतिक अनुभवों के मिश्रण में डुबो सकता है। चाहे आप बाहरी रोमांच, आध्यात्मिक सांत्वना या लुभावनी परिदृश्यों के बीच एक शांतिपूर्ण विश्राम की तलाश में हो, Manali एक अविस्मरणीय यात्रा का वादा करता है जो आपको मंत्रमुग्ध कर देगा। विशाल हिमालय की गोद में बसा Manali प्रकृति प्रेमियों और रोमांच चाहने वालों के लिए एक स्वर्ग है। उत्तरी भारत में हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित यह मनोरम हिल स्टेशन बर्फ से ढकी चोटियों, हरे भरे जंगलों, कलकल करती नदियों और मनमोहक घाटियों से घिरा हुआ है। अपनी सुखद जलवायु, प्राकृतिक सुंदरता और ढेर सारे आकर्षणों के साथ Manali दुनिया भर के यात्रियों के लिए एक लोकप्रिय गंतव्य बन गया है। Manali विभिन्न प्रकार की गतिविधियों और अनुभवों की पेशकश करता है जो विभिन्न रुचियों को पूरा करते हैं। साहसिक प्रेमी paragliding, river rafting, rock climbing, rappelling और माउंटेन बाइकिंग जैसी रोमांचक गतिविधियों में शामिल हो सकते हैं। उबड़ खाबड़ इलाका, कलकल करती नदियां और मनमोहक परिदृश्य इन एड्रेनालाइन पंपिंग रोमांचों के लिए एकदम सही पृष्ठभूमि बनाते हैं। Manali के पास स्थित सोलंग घाटी साहसिक खेलों के लिए एक आकर्षण का केंद्र है, खासकर सर्दियों के मौसम के दौरान जब ये स्कीइंग स्वर्ग में बदल जाता है। आध्यात्मिक अनुभव चाहने वालों के लिए Manali में कई प्राचीन मंदिर और मठ हैं जो शांत और शांतिपूर्ण माहौल प्रदान करते हैं। हडिम्बा देवी मंदिर देवी हडिम्बा को समर्पित Manali का एक प्रमुख धार्मिक स्थल है। अद्वितीय पैगोडा शैली में निर्मित यह मंदिर विशाल देवदार के पेड़ों से घिरा हुआ है और अपनी जटिल नक्काशीदार लकड़ी की वास्तुकला के लिए जाना जाता है। ओल्ड Manali में स्थित मनु मंदिर एक और महत्वपूर्ण मंदिर है जो भक्तों और आध्यात्मिक जिज्ञासुओं को आकर्षित करता है। ऋषि मनु को समर्पित यह मंदिर दुनिया में अपनी तरह का एकमात्र मंदिर माना जाता है। Manali कई सुंदर घाटियों और ऊंचाई वाले दर्रों का प्रवेश द्वार भी है।
मीटर की ऊंचाई पर स्थित रोहतांग दर्रा बर्फ से ढकी चोटियों, ग्लेशियरों और ब्यास नदी के मनमोहक दृश्य प्रस्तुत करता है। ये पर्यटकों और साहसिक उत्साही लोगों के लिए एक लोकप्रिय गंतव्य है, खासकर गर्मियों के महीनों के दौरान जब यह मैदानी इलाकों की चिलचिलाती गर्मी से राहत प्रदान करता है। लाहौल स्पीति घाटी, जो रोहतांग दर्रे के माध्यम से पहुंचा जा सकता है, एक दूरस्थ और मंत्रमुग्ध कर देने वाला क्षेत्र है जो अपने शानदार परिदृश्य, प्राचीन मठों और अद्वितीय सांस्कृतिक विरासत के लिए जाना जाता है। प्रकृति प्रेमी Manali के परिदृश्यों की सुंदरता से मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। ब्यास नदी शहर से होकर बहती है, जो इसके किनारों पर आरामदायक सैर, पिकनिक और यहाँ तक कि ट्राउट मछली पकड़ने के अवसर प्रदान करती है। यह क्षेत्र हरे भरे घास के मैदानों, जीवंत फूलों की क्यारियों और देवदार, देवदार और ओक के पेड़ों के घने जंगलों से सुशोभित है। ट्रैकिंग Manali में एक लोकप्रिय गतिविधि है, जिसमें भरेकू झील, चंद्रताल झील और हमपटा दर्रे जैसे आश्चर्यजनक स्थलों तक जाने वाले रास्ते हैं। ये ट्रैक न केवल उत्साह का संचार करते हैं बल्कि यात्रियों को हिमालय के जंगल की प्राचीन सुंदरता में डूबने का मौका भी देते हैं। Manali अपने फलों के बगीचों के लिए भी जाना जाता है, जिनमें सेब के बगीचे सबसे प्रमुख हैं। आसपास की घाटियों में पके, रसीले फलों से लदे सेब के पेड़ों का दिखना एक आम दृश्य है। पर्यटक इन बगीचों का भ्रमण कर सकते हैं, सेब की खेती के बारे में सीख सकते हैं और फसल के मौसम के दौरान सेब तोड़ने में भी भाग ले सकते हैं। Manali की स्थानीय संस्कृति समृद्ध और विविध है। क्षेत्र के लोग गर्मजोशी से भरे और स्वागत करने वाले हैं और उनके पारंपरिक रीति रिवाज और त्यौहार शहर में जीवंतता जोड़ते हैं। कुल्लू दशहरा पास के शहर कुल्लू में आयोजित किया जाता है, एक भव्य उत्सव है जो हजारों भक्तों और पर्यटकों को आकर्षित करता है। इस त्यौहार में रंग बिरंगे जुलूस, सांस्कृतिक प्रदर्शन, संगीत और नृत्य शामिल हैं, जो क्षेत्र की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को प्रदर्शित करते हैं। Manali आवास विकल्पों की एक विस्तृत श्रृंखला प्रदान करता है, जिसमें बजट गेस्ट हाउस से लेकर लग्जरी रिजॉर्ट तक शामिल हैं। ये शहर आरामदायक कैफे, स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यंजन परोसने वाले रेस्तरां और जीवंत बाजारों से भरा हुआ है जहां आगंतुक खरीदारी कर सकते हैं। Manali परिवहन के विभिन्न साधनों द्वारा भारत के प्रमुख शहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। देश के विभिन्न हिस्सों से Manali कैसे पहुंचे, इसके बारे में यहाँ कुछ सुझाव दिए गए हैं। हवाई मार्ग द्वारा Manali का निकटतम हवाई अड्डा भुंतर हवाई अड्डा है, जो लगभग 50 किलोमीटर दूर स्थित है। कई घरेलू एयरलाइंस दिल्ली, मुंबई और चंडीगढ़ जैसे प्रमुख शहरों से भुंतर के लिए नियमित उड़ानें संचालित करती हैं। हवाई अड्डे से आप Manali पहुंचने के लिए टैक्सी किराए पर ले सकते हैं या पहले से बुक की गई निजी स्थानांतरण सेवा ले सकते हैं। सड़क मार्ग द्वारा Manali में उत्कृष्ट सड़क कनेक्टिविटी है और यहाँ सुव्यवस्थित राजमार्गों द्वारा पहुंचा जा सकता है।
यहाँ कुछ विकल्प दिए गए हैं। दिल्ली से Manali दिल्ली से लगभग 550 किलोमीटर दूर है। आप दिल्ली से Manali तक रात भर की आरामदायक बस यात्रा कर सकते हैं। कई सरकारी और निजी बस ऑपरेटर दोनों शहरों के बीच नियमित बस सेवाएँ प्रदान करते हैं। वैकल्पिक रूप से आप Manali के लिए एक निजी टैक्सी या सेल्फ ड्राइव किराए पर ले सकते हैं और पहाड़ियों के माध्यम से सुंदर ड्राइव का आनंद ले सकते हैं। चंडीगढ़ से चंडीगढ़ Manali से लगभग 310 किलोमीटर दूर है। आप चंडीगढ़ से Manali तक सीधी बस ले सकते हैं, जिसमें यात्रा का समय लगभग आठ माइनस नौ घंटे है। चंडीगढ़ से Manali तक टैक्सी किराए पर लेना या गाड़ी चलाना भी एक सुविधाजनक विकल्प है। शिमला से यदि आप शिमला जा रहे हैं तो आप सुरम्य हिंदुस्तान तिब्बत रोड के माध्यम से सड़क मार्ग से Manali पहुँच सकते हैं। शिमला और Manali के बीच की दूरी लगभग 250 किलोमीटर है और बस या टैक्सी से यात्रा में लगभग सात माइनस आठ घंटे लगते हैं। ट्रेन द्वारा Manali का निकटतम railway station Joginder Nagar railway station है, जो लगभग 160 किलोमीटर दूर स्थित है। हालाँकि यह एक नैरो गेज रेलवे लाइन है और इसकी कनेक्टिविटी सीमित है। सबसे सुविधाजनक विकल्प चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन तक पहुंचना है, जो भारत के प्रमुख शहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। चंडीगढ़ से आप Manali के लिए बस ले सकते हैं या टैक्सी किराए पर ले सकते हैं। ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि Manali की ओर जाने वाली सड़कें, विशेष रूप से सर्दियों के महीनों के दौरान, भारी बर्फबारी के कारण बंद या विलंबित हो सकती हैं। ये सलाह दी जाती है कि अपनी यात्रा की योजना बनाने से पहले मौसम और सड़क की स्थिति की जांच कर लें और किसी भी संभावित व्यवधान के लिए तैयार रहें। Manali पर्यटकों की विविध प्राथमिकताओं और बजट को पूरा करने के लिए ठहरने के विकल्पों की एक विस्तृत श्रृंखला प्रदान करता है। Manali में आवास के लिए कुछ लोकप्रिय विकल्प यहाँ दिए गए हैं। होटल और रिजॉर्ट। Manali में कई होटल और रिजॉर्ट हैं जो आरामदायक और सुविधाजनक आवास विकल्प प्रदान करते हैं। बजट होटलों से लेकर लग्जरी रिजॉर्ट्स तक आप विशाल कमरे, इन हाउस रेस्तरां, वाईफाई और मनोरंजक सुविधाओं जैसी विभिन्न सुविधाएँ प्रदान करने वाली संपत्तियों की एक विस्तृत श्रृंखला पा सकते हैं। कुछ रिजॉर्ट्स आसपास के पहाड़ों और घाटियों के शानदार दृश्य भी प्रदान करते हैं। गेस्ट हाउस और होमस्टे। अधिक व्यक्तिगत और घरेलू अनुभव चाहने वालों के लिए गेस्ट हाउस और होमस्टे एक लोकप्रिय विकल्प हैं। ये आवास आमतौर पर स्थानीय परिवारों द्वारा चलाए जाते हैं और बुनियादी सुविधाओं के साथ आरामदायक कमरे उपलब्ध कराते हैं। गेस्ट हाउस या होमस्टे में रहने से आपको स्थानीय लोगों के गर्मजोशी भरे आतिथ्य का अनुभव करने और उनकी संस्कृति और जीवन शैली के बारे में जानकारी प्राप्त करने का मौका मिलता है। कॉटेज और विला। Manali में सुरम्य कॉटेज और विला हैं जो प्रकृति के बीच एक आकर्षक और निजी विश्राम प्रदान करते हैं। ये आवास अक्सर अच्छी तरह से सुसज्जित कमरे, एक रसोईघर और एक बगीचे या बालकनी के साथ आते हैं। कॉटेज और विला उन परिवारों या दोस्तों के समूह के लिए उत्कृष्ट विकल्प हैं जो अपनी गोपनीयता का आनंद लेना चाहते हैं और अधिक स्वतंत्र रहना चाहते हैं।
बैकपैकर हॉस्टल, बजट यात्रियों और एकल साहसी लोगों के लिए बैकपैकर हॉस्टल किफ़ायती और सामाजिक आवास विकल्प प्रदान करते हैं। ये हॉस्टल सामान्य लाउंज, रसोई और बाथरूम जैसी साझा सुविधाओं के साथ छात्रावास शैली के कमरे प्रदान करते हैं। छात्रावास में रहना साथी यात्रियों से मिलने, कहानियों का आदान प्रदान करने और समूह गतिविधियों में भाग लेने का एक शानदार तरीका है। लग्जरी कैंपसाइट्स, यदि आप प्रकृति की सुंदरता में डूबना चाहते हैं तो लग्जरी कैंपसाइट्स एक रोमांचक विकल्प हैं। ये कैंपसाइट्स आरामदायक बिस्तरों, संलग्न बाथरूम और भोजन क्षेत्रों के साथ अच्छी तरह से सुसज्जित तंबू प्रदान करते हैं। आप आधुनिक सुविधाओं और सेवाओं तक पहुँच रखते हुए एक अद्वितीय कैंपिंग अनुभव का आनंद ले सकते हैं। Manali में अपना आवास चुनते समय स्थान, आकर्षणों से निकटता, सुविधाएँ और अपने बजट जैसे कारकों पर विचार करें। अपने पसंदीदा आवास को सुरक्षित करने और अंतिम समय की किसी भी परेशानी से बचने के लिए, विशेष रूप से चरम पर्यटन सीजन के दौरान, अपने प्रवास को पहले से बुक करने की सलाह दी जाती है।